तो कल और परसो हम लोगों ने पढ़ा था परसो क्या पढ़ा थे प्लेस वैलू की हेल्प से नंबर्स नेम लिखना सीखे थे हम लोगों हम लोग ना लेकिन वो कैसे नंबर्स थे स्मॉल नंबर्स थे ठीक है और आज हम लोग कैसे सीखेंगे आज भी वहीं सीखेंगे place value की help से numbers name निखना सीखेंगे लिकिन यह कैसे number होंगे larger ठीक है यहाँ पर कैसे numbers है बड़े उस दिन छोटे थे ना यानि thousand तक के number यह थे लिकिन आज देखो कहां तक के है lakhs lakh तक की number है ना आज लिखा है ना यहाँ पर तो उस दिन तो thousand तक ही सिखा था हम लोगों ने तभी यहाँ बड़े number हो गए ना लाग तो इस काज सिखेंगे place value पहले find करेंगे और place value की help से ही हम लोग क्या करेंगे numbers name लिखेंगे ठीक है तभी यहाँ देखो लिखना बाद में पहले समाझ लो ना नहीं समने रहोगे तो आया गई नहीं तुम लोग पहले इदा देखो समाझ में भी last में लिखना ठीक है देखो इदर number लिखा होगा ना अभी देखो मैंने क्या करते है number लिख रहता तो पहले उपर once tens करते हैं देखो यहाँ लिख दिया कि 5 आया और फिर टेंस्ट फ्लेससे िृट्प्लाइ करेंगे 20 आएगा फिर हन्रेट पर हक्त्री थ्री को 100 से तो इनकाश्ञा़ स्थैंसे तो खैस ग्रेए गरेंगे 1000 से तो थीट कर दो समय से स्देखी तो यहां कि यहां से मन्तिप्लाइख करें तो यहां से सब्सक्राओं करें जो नीचे ठाइब का तो यहां तो該 यहां से देखे पहले जो इसको उपर निखेंगे यह कितना लिखा है कितना लिखा है पढ़ के बताओ कितना लिखा है ये हाँ two legs देखो one ten hundred thousand ten thousand legs legs आ रहा है न तो two legs बोलेंगे तो देखो या मैंने लिख दिया न two legs ठीक है फिर उपर क्या आ रहा है ये forty thousand ठीक है लेखे और 10,000 यहे थाउजेंड है तो थेन थाउजेंड और थाउजेंड वाला जो नंबर रहेंगे है इन दोनों को क्या करेंगे प्लस करेंगे को इन दोनों को ठाउसेंड प्ले से लिख दे वी झालएगे ऊस्को हम लोग आइड करके बोलेंगे 46,000 बनेगा न तो अब 46,000 बना यहां पर मैंने लिख देए 46,000 ठीक है फिर उसके बाद इसके उपर देखेंगे यहां तक का हो गया तो इसके उपर क्या है यह 300 तो यहां पर क्या लिख देंगे 300 ठीक है फिर उसके उपर देखो 10th place और 1th place को पहले वाले में भी हम और 1th place को क्या करते हैं हम लोग प्लस कर लेते हैं तो क्या बन जाएगा 25 प्लस करेंगे 25 तो यहां पर देखो क्या लिख दिया 25 ठीक है समझ में आ गया कैसे लिखेंगे समझ में आया सबको नहीं देखें नहीं आया कर तो हम फिर थोड़ी ना पढ़ाएंगे बार बार नहीं इसले ने तुम पढ़ते हो तो अच्छे से देखो ना समझ में आ जाए बोल दाए भी लास्में लिखना बाद में डूंगना जो भी गिडा होगा बाद में देखना जाओंगा मिल जाएगा ठीक है अभी देखो नहीं समझ में आएगा तो इस तरह से लिखेंगे ठी समझ में आगा चलो आप डूसरा दिखते हैं यहाँ लाई बीचम में जीरो आ रहा है ना कहीं जीरो नहीं आैरा था न कहीं के province लेकिन यहां पर यहां बोलो तो पहले हम लोग देखो सब लोग ध्यान से हम जो बता है तो सबसे पहले हम लोग क्या लिख करेंगे जब नंबर लिखा रहेगा और हमसे पूछेगा कि नंबर लिखो तो पहले हम लोग उपर 1stance लिखेंगे ताकि पता चले हमें न कौन सा नंबर है तो देखो यहां पर है 1stance 100,000,000,000,000 ठीक है अब इसको लिख लिख लिया अब क्या करेंगे प्लेस व्यल्यू फाइंड करेंगे तो कैसे करेंगे ऑन स्प्लेस पर जो भी नंबर लेगा देखो फ्लेस पर वन है तो उसको किसे मल्टियप्लाइग करेंगे तो बं आएगा तो देन के सृच च्छ रहेंके पेंगे जो नंबर रहेगा उसको 100 से multiply करेंगे यहां 100 प्लेस पे 0 है तो 0 को हम लोग 100 से multiply करेंगे 0 ही आएगा ठीक फिर यहां देखो 1000 प्लेस आया 1000 प्लेस वाले को 1000 से multiply करेंगे तो यहां 4 को 1000 से multiply क्या है 4000 फिर यहां पे 10,000 आता है ठीक है 1000 को बाद 10,000 को हम लोग 10,000 से multiply करेंगे लेकिन यहाँ पर 10,000 प्लेस पे 0 है तो 0 को 10,000 से multiply करेंगे तो 0 ही आएगा फिर legs आजाता है legs को हम लोग किसे multiply करेंगे legs अब हमारेंगे तुम लोगों को अब बोलना नहीं बीच में तुम को मैं पीड देंगे हम पढ़ाते टाइम बोल जते हूं तो यहां legs है ना तो legs को इसे multiply करेंगे legs ठीक है तो 2 को legs से multiply करेंगे 2 legs आएगा ठीक है अब नंबर से लिखते हैं तो पहले ही बता चुके नीचे से सुरुआत करेंगे यहां पर क्या लिखा है two legs देखो यहां two legs लिखा हुआ है तो पहले क्या लिख देंगे two legs ठीक है फिर उसके बाद देखो यहां क्या है 10,000 place पे zero है तो zero को हम लोग नहीं लिखते हैं पहले भी मैंने बता चुका है पहली वीडियो जो बनाए थे पढ़ाये थे तो उसमें भी बताया था तो zero को हम लोग छोड़ देते हैं उसको नहीं लिखते हैं फिर उसके बाद क्या आएगा four thousand उसके उपर देखो यहां zero चो फिर देखो four thousand कूप फीस पे zero आ रहा है किस प्लेस पे zero आ रहा है hundred place पे ना तो देखो यहां कई hundred place के लिए मैंने कुछ नहीं लिखा ना hundred कहीं नहीं आ रहा है आपे क्योंकि hundred place पे zero है तो zero को हम लोग फोड़ देते हैं इसलिए यहां hundred नहीं आया तो इसको छोड़ देंग फिर इसके ऊपर आला देखेंगे तो ऊपर आला यह 10th place है यह 1s place है 10s और 1s को हम लोग क्या करते हैं प्लस करते हैं तो 70 में 1 प्लस करेंगे कितना आएगा 71 तो यहां पर क्या लिख दिया 71 समझ में आया कैसे करेंगे खीक है आप तुम लोग लिख लो फिर दूसरा बताते है प्लस करेंगे विए